हेलो क्लास थर्ड, आज आप मैथ में स्टडी करेंगे Addition, जो कि आपका चैप्टर नंबर फोर है। तो Addition तो आपको आता ही होगा, लेकिन यहाँ पे आप कहते हैं ना सर थोड़ा सा ये बड़े डिजिट्स वाले नहीं आते, तो वही यहाँ पे आपको सिखाऊंगा मैं। तो यहाँ क्या है, addition of four digits number without carrying, यानी यहाँ पे आप क्या भी सबसे पहले सीखेंगे विदाउट कैरी वाले। ओके, तो सबसे पहले आपका ये 1623 और 2146, आप इसे क्या करेंगे, कॉलम में राइट कर लेंगे। ओके, ऐसे ये देखिए कॉलम में राइट कर लिया। ओके, राइट कर लिया। अब यहाँ पे जो सेकंड नंबर है इसका भी थाउजेंड कितना था, टू, तो थाउजेंड वाले कॉलम में आपको टू, हंड्रेड वाले में वन, फोर, टेन वाले में फोर और वंस वाले में सिक्स राइट करना है। उसके बाद वन से वन, ये वन से वन आप ऐड करेंगे, थ्री और सिक्स नाइन ऐड करेंगे क्या हो जाएगा नाइन। ऐसे टू फोर ऐड करेंगे आपका आएगा सिक्स, ऐसे सिक्स वन ऐड करेंगे कितना आ जाएगा सेवन, और अगर वन और टू ऐड करेंगे कितना आ जाएगा थ्री। ओके, ये तो आपको आता भी होगा जहां तक है। देखते हैं नेक्स्ट क्या है। ये अगर आपके थ्री नंबर्स हो गए तो उसके लिए भी यही प्रोसेस होता है। सबसे पहले आप कॉलम में राइट कर लीजिए। देखिए कॉलम में राइट कर लिया गया है, यहाँ से नोट करके 5203 था, 5200 और ये आपका थ्री। ऐसे सेकंड था 1412, 1400 और ये आपका हो गया 12। फिर कितना है 2054, तो आपने राइट कर लिया 2100 पे कुछ नहीं था तो आप यहाँ जीरो दे देंगे और ये 54। अब आप ऐड कर लीजिए थ्री और टू फाइव, फाइव फोर कितना हो जाएगा नाइन, तो यहाँ पे आपने नाइन राइट कर दिया। ओके, then zero one आपका वन ही आएगा, वन फाइव कितना हो जाएगा सिक्स, तो यहाँ पे आपने सिक्स राइट कर दिया। ऐसे टू फोर हो गया सिक्स, सिक्स में जीरो ऐड करेंगे आएगा सिक्स, फाइव और वन आपका कितना होता है सिक्स, सिक्स और टू ऐड करेंगे कितना आएगा एट, तो यहाँ पे आप राइट कर देंगे एट। ओके, अब यहाँ देखिए नीचे एक्सरसाइज है फोर पॉइंट वन, तो आप इसे कर सकते हैं, मैं कुछ कर दे रहा हूँ। ओके, तो यहाँ देखिए टू और फाइव, टू और फाइव कितना हो जाएगा सेवन, और राइट साइड से करते हैं। Okay, seven two nine, two one three, four one five. Okay student, अब चलते हैं बी वाले पर। तो बी वाला क्वेश्चन क्या है आपका, बी वाला है क्वेश्चन फोर और वन कितना हो जाएगा फाइव, वन टू कितना हो जाएगा three, one zero one, seven two nine. ऐसे क्वेश्चन नंबर सी में देखेंगे तो नाइन जीरो कितना आएगा नाइन, फोर थ्री हो जाएगा आपका सेवन, सिक्स जीरो सिक्स हो जाएगा और फाइव टू कितना हो जाएगा सेवन। ऐसे यहाँ पे आ जाइए, वन फाइव कितना हो गया आपका सिक्स, फाइव टू कितना हो जाएगा सेवन, फोर थ्री सेवन और थ्री टू कितना हो जाएगा फाइव। ओके स्टूडेंट, अब यहाँ पे कुछ और भी क्वेश्चन है तो फोर मैं कर दे रहा हूँ, फोर आपके लिए होमवर्क हो जाएगा। Six two eight, six two again eight, again eight और फाइव फोर कितना हो जाएगा नाइन। यहाँ पे एफ वाले में क्या हो जाएगा फोर फाइव कितना हो जाएगा nine, four two six, one two three और थ्री टू कितना हो जाएगा आपका फाइव। <clears throat> Then जी वाला क्या है आपका, जी वाला हाँ ये जी नाइन और जीरो कितना हो जाएगा नाइन, फाइव फोर कितना हो जाएगा नाइन, सिक्स और वन मिलके हो जाएगा सेवन, सिक्स टू कितना एट, ऐसी eight zero eight, seven zero seven, eight one nine और एट वन नाइन। ओके, ये फोर जो है आपके लिए है। स्टूडेंट यहाँ पे क्या एक्सरसाइज 4.2 और यहाँ पे भी क्या करना है ऐड करना है, लेकिन ये इसमें क्या कैरी वाला है। ओके, तो यहाँ देखिए आपका क्या है एट और थ्री, एट और थ्री ऐड करेंगे कितना आएगा इलेवन, इलेवन का आप करेंगे वन राइट और वन आपकी हो जाएगी कैरी। देन सिक्स टू कितना हो जाएगा एट और वन कैरी करेंगे तो कितना हो जाएगा nine. Okay, then seven three ten और टेन का जीरो और वन कैरी हो जाएगी। ओके, देन फोर टू सिक्स और वन कैरी कितना हो जाएगा seven. Okay student, question number B nine seven how will be sixteen. Okay, and one will be carry, then eight and one carry. Carry आप पहले भी ऐड कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि कैरी आप बाद में ही ऐड करिए। ओके, तो एट और वन कैरी ले सकते हैं या वन और एट ऐड करिए, कितना आएगा नाइन और नाइन नाइन कितना होता है एटीन। ओके, एटीन का आप एट राइट करेंगे वन कैरी। अब यहाँ देखिए फोर और सिक्स, मैं फोर और सिक्स क्यों ऐड कर रहा हूँ क्योंकि फोर सिक्स टेन होता है, शायद आपको ही पता हो, तो जो जैसे भी आपको इजी पड़ता है आप वैसे ऐड कर सकते हो। ओके, तो सिक्स फोर कितना टेन और वन कैरी इलेवन, यहाँ पे अगेन वन कैरी हो जाएगा, वन सेवन एट और वन कैरी कितना मिल के हो जाएगा नाइन। ओके, ऐसे सी वाला कितना हो जाएगा नाइन थ्री ट्वेल्व, वन कैरी आएगा, सेवन टू नाइन और वन कैरी कितना हो जाएगा टेन, अगेन वन कैरी हो गया, सिक्स और एट कितना हो जाएगा फोर्टीन और वन कैरी कितना हो गया फिफ्टीन, फिर से वन कैरी, सेवन और वन एट और ये वन कैरी कितना हो गया नाइन। ओके, तो यहाँ पे आपने राइट कर दिया नाइन। और राइट साइड से करते मैं फिर से कह रहा हूँ, अगर आप लेफ्ट साइड से करेंगे इस साइड से तो रॉन्ग हो जाएगा। ओके, आपको इधर से करना है three five eight seven seven fourteen, then eight three eleven और वन ट्वेल्व और यहाँ पे फोर वन फाइव और वन कैरी कितना हो जाएगा सिक्स। ओके, ये टू आप कर सकते हैं। ओके, या एक कर दे रहा हूँ, ये नीचे वाला कर दे रहा हूँ आपको। आ, आई आई नंबर देखिए, यहाँ पे आपके फोर नंबर्स हैं, वन नंबर, टू, थ्री और ये फोर। ओके, ये नंबर्स हैं one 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 six, four digits मिला करके आपका ये वन नंबर रेडी होता है। ओके, ये आपका वन ही नंबर कहलाएगा। इसे इरेज कर दें पहले। <clears throat> तो देखिए यहाँ पे क्या है, फर्स्ट सिक्स नाइन फिफ्टीन, फिफ्टीन एंड एट कितना हो जाएगा आपका ट्वेंटी थ्री शायद, यस ट्वेंटी थ्री और टू कितना हो गया ट्वेंटी फाइव। ओके, कैरी कितना है टू, तो आप यहाँ टू राइट कर दिए। ऐसे भी आप कर सकते थे, two eight ten, ten nine nineteen, nineteen six twenty five, चाहे जैसे ऐड करिए, आपको इजी पढ़ना चाहिए, बस हो गया। ओके, देन यहाँ पे सिक्स और वन कितना हो गया सेवन, टू कैरी भी ले लीजिए एट, और एट थ्री कितना हो गया आपका eight three eleven, eleven four कितना हो जाएगा फिफ्टीन, तो फिफ्टीन का आपने फाइव राइट कर दिया, again one carry. Okay, then one one two, two four six, six two eight. Okay, और यहाँ पे कैरी कुछ भी नहीं है तो five one five six, six one seven, seven two nine. Okay, ऐसे करना है। तो ऐसे यहाँ पे देखिए ये वाला जो क्वेश्चन है ये seven three ten, ten one eleven, eleven seven eighteen, तो यहाँ पे आप एट राइट कर दीजिए, ऊपर वन कैरी हो गया। Four two six, six four ten, okay, four two six, six four ten, ten one eleven और वन कैरी कितना हो जाएगा ट्वेल्व, ट्वेल्व का टू कैरी वन। अब सिक्स और सिक्स कितना हो गया ट्वेल्व और वन कैरी कितना हो गया थर्टीन, तो थर्टीन का क्या राइट करेंगे थ्री और वन कैरी। ऐसे यहाँ टू फाइव सेवन एट नाइन और ये one carry ten. Okay, then K और एल और अदर जो भी बचे आप कर सकते हैं। ओके, तो साइज 4.3 और क्या है, filling the blanks to make the following statement true. Okay, तो आपको यहाँ पे फिलिंग द ब्लैंक्स दिए जाएँगे। देखिए यहाँ पे आपको फिल करना है जिससे आपका ये स्टेटमेंट है ट्रू हो जाए, यानी इक्वल हो जाए। तो यहाँ देखिए लेफ्ट साइड में क्या है थ्री टू सिक्स जीरो है, राइट साइड में थ्री टू सिक्स जीरो है और लेफ्ट साइड में क्या है फाइव सिक्स थ्री सेवन। तो यहाँ पे है नहीं है, तो आप यहाँ पे क्या राइट कर दीजिए फाइव सिक्स थ्री सेवन। ओके, ऐसे यहाँ पे क्या है, लेफ्ट साइड में जीरो है और एट फाइव नाइन फाइव है, तो यहाँ राइट साइड में सिर्फ जीरो है, क्या नहीं है, eight nine, eight five nine five नहीं है, eight thousand five hundred ninety five right कर दीजिए। ओके, तो जो लेफ्ट साइड में है वो राइट साइड में होना चाहिए, क्योंकि रूल्स होता है। ऊपर देखिए मैं आपको बता रहा हूँ, लेफ्ट साइड में अगर ए प्लस बी है तो राइट साइड में उतना ही होना चाहिए। ऑर्डर आपका कुछ भी हो सकता है। कहने का मतलब अगर फोर प्लस थ्री ऐड करेंगे क्या आएगा, सेवन आएगा, तो थ्री और फोर भी अगर ऐड करेंगे तो क्या आएगा, सेवन। ओके, तो ऑर्डर आप चाहे, ये देखिए थ्री यहाँ पे फोर के राइट साइड में है और यहाँ पे थ्री क्या है, फोर से लेफ्ट साइड में है, तो ऑर्डर आपका कुछ भी हो सकता है, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। तो क्वेश्चन नंबर सी में देखेंगे राइट में वन टू वन थ्री है और इधर लेफ्ट में नहीं है, तो यहाँ पे one two one three, okay, one thousand two hundred thirteen. Okay, ऐसे यहाँ पे क्या फाइव हंड्रेड नाइन तो है, इधर भी है, लेकिन वन थाउजेंड टू हंड्रेड एटी फोर नहीं है, तो आप वन थाउजेंड एटी फोर राइट कर दीजिए। यहाँ पे देखिए थ्री नंबर्स हैं, थ्री नंबर्स के लिए भी यही फॉर्मूला फॉलो होता है, ठीक है। यहाँ पे क्या है, फाइव थाउजेंड वन हंड्रेड नाइन्टी सिक्स है, वन थाउजेंड नाइन्टी फाइव है, ओके, क्या नहीं है, वन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड थर्टी, तो आप one thousand six hundred thirty right कर दीजिए, हो गया। ऐसे यहाँ आप देखिए लेफ्ट साइड में तो है सारे नंबर, राइट साइड में नहीं है। राइट साइड में थ्री फोर जीरो एट ये है और थ्री फोर वन वन ये भी है, टू थाउजेंड वन हंड्रेड फोर्टी सिक्स नहीं है, two thousand one hundred forty six right कर दिया आपने। ओके, देन यहाँ पे जी वाले में भी कितने थ्री नंबर्स हैं, तो जीरो है, ओके, यहाँ पे भी जीरो है, नाइन थाउजेंड थर्टी सिक्स है, नाइन थाउजेंड थर्टी सिक्स है, क्या नहीं, फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड फोर्टी, तो फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड फोर्टी एक यहाँ पे और दे दिया है, तो यहाँ पे क्या फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड फोर्टी है, जीरो है, क्या नहीं है, नाइन थाउजेंड थर्टी सिक्स, तो नाइन थाउजेंड थर्टी सिक्स आप राइट कर देंगे। ओके स्टूडेंट्स, देखते हैं नेक्स्ट पेज पर क्या है, वर्ड प्रॉब्लम। ओके, तो यहाँ देखिए a fisherman cut one thousand two hundred thirty six fish on Monday, यानी मंडे को एक मछली वाला one thousand two hundred thirty six fish पकड़ता है। देन ट्यूसडे को कितना, ये यहाँ देखिए ट्यूसडे का है ये टू थाउजेंड सेवन हंड्रेड, ओके, और, अ, वेडनेसडे को कितना कैच करता है, one thousand eight hundred four. Okay, तो कह रहा है फाइंड द टोटल, टोटल अगर दिया है तो वहां पे आपको Addition करना होता है, प्लस करना होता है। ओके, प्लस कर दीजिए, सिक्स और फोर कितना हो जाएगा आपका टेन, सॉरी कितना हो गया टेन, थ्री और वन कैरी कितना हो जाएगा फोर, देन सेवन टू नाइन और नाइन एट कितना हो जाएगा सेवनटीन। ओके, और टू वन थ्री वन फोर और वन आपका कितना हो गया फाइव। ओके, सेकंड वाले क्वेश्चन में क्या है, library has two hundred eighty five books, sorry two thousand eight hundred forty five books. Okay, और three hundred, three thousand seven hundred sixty nine more books are brought to the library now. यानी लाइब्रेरी में three thousand seven hundred sixty nine books और आ गई। तो हाउ मच टोटल, यहाँ भी देखिए टोटल दे दिया, तो नहीं आपको क्या करना है, ऐड करना है, प्लस करना है। ओके, प्लस कर दीजिए, नाइन फाइव कितना हो जाएगा फोर्टीन, सिक्स फोर टेन और वन इलेवन, एट सेवन फिफ्टीन और one sixteen, three two five and one carry six. Okay, question number third क्या है, a university planted eight hundred thirty nine trees in January. Okay, यानी जनवरी में कितना एक यूनिवर्सिटी प्लांट लगाती है एट हंड्रेड थर्टी नाइन, और eight hundred seventeen, eight hundred seventeen कब लगाती है फरवरी में। ओके, देन नाइन हंड्रेड थर्टी सिक्स, nine hundred thirty six कब लगाती है मार्च में, and again one hundred one trees, one hundred one trees next month, next month will be April. Okay, तो यहाँ भी देखिए क्या टोटल, तो टोटल के लिए आप क्या करेंगे प्लस, प्लस कर दीजिए, nine seven sixteen, okay sixteen six कितना हो जाएगा ट्वेंटी टू, और ट्वेंटी टू और वन कितना हो गया ट्वेंटी थ्री, तो आप ट्वेंटी थ्री का थ्री राइट करेंगे, टू कैरी हो जाएगा। ओके, अब ऊपर से राइट करते हैं, ऐड करते हैं कैरी से, टू थ्री फाइव हो जाएगा, फाइव और वन सिक्स हो गया, सिक्स थ्री कितना हो गया आपका नाइन हो जाएगा। ओके, कैरी हम ले चुके हैं तो यहाँ पे क्या राइट कर देंगे नाइन। देन यहाँ देखिए एट एट सिक्सटीन हो गया और नाइन वन कितना होता है टेन, तो टेन में अगर आप सिक्सटीन ऐड करेंगे कितना आ जाएगा ट्वेंटी सिक्स, तो आप यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स ऐसे राइट कर देंगे। ओके, ऐसे क्वेश्चन नंबर यहाँ पे क्या है four, in a village there are four thousand sixty eight men, okay, and three thousand twenty nine, uh, three thousand two hundred ninety six women and two thousand nine hundred eighty seven children. What is the total? कहीं भी क्वेश्चन में अगर आपको टोटल दिखता है तो आपको ऐड ही करना है, तो आप यहाँ पे नंबर साइड में राइट करके और ऐड कर लेंगे four zero six eight, then three two nine six, then टू नाइन एट सेवन और आप इसे ऐसे ऐड कर लीजिएगा। ओके, और यहाँ पे फाइव में क्या है, a factory produced 6370 bulbs and three hundred, uh, 3445 tube lights. यहाँ देखिए ये है ट्यूबलाइट्स एंड 1068, uh, फैंस। तो फाइंड द टोटल नंबर है, टोटल नंबर, तो यहाँ पे भी क्या करना है आपको, ऐड करना है। ओके, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, क्योंकि फाइव हो चुका है। In a school, uh, there are three thousand six hundred seventeen boys, okay, and two thousand one hundred eighty one girls. How many total, total है यहाँ पे, तो आपको क्या करना है, प्लस करना है। Student are there in a school. Okay, then question number seven देखिए, mister Sharma had two hundred coins of one rupees and three hundred thirty one coins of two rupees coins, okay, and four hundred five coins of rupees five. How many coins, केवल कॉइन्स पूछा है। ओके, तो आपको ये अमाउंट, ये अमाउंट और ये अमाउंट क्या कर देना, प्लस कर देना और कुछ भी नहीं करना है। ओके, आपका आंसर आ जाएगा। देन क्वेश्चन नंबर एट क्या है, five thousand six hundred eight balloons were flying in the sky. Okay, यानी five thousand six hundred eight balloons आकाश में उड़ रहे हैं और two thousand six hundred more balloon were freed from the ground, उसमें से टू थाउजेंड सिक्स हंड्रेड बलून और छोड़ दिए गए। तो how many balloon are there in the sky now, अब स्काई में कितने बलून हो गए। तो अगर सपोज दैट कि पहले से टेन बलून है, ये यहाँ देखिए मैं एक आपको एक एग्जांपल बता रहा हूँ, टेन बलून है उड़ रहे हैं, अब टू बलून और आ गए, टू बलून और आ गए, तो और के लिए क्या करते हैं, एंड ये प्लस करते हैं, तो कितने हो, हो जाएँगे ट्वेल्व। तो यहाँ पे भी ये जो दोनों नंबर दिए गए हैं उसे आप प्लस करेंगे तो आंसर आ जाएगा। देखिए मैं कर दे रहा हूँ सॉल्व इसे, छोटा सा है, कितना है फाइव थाउजेंड सिक्स हंड्रेड एट और सेकेंड क्वेश्चन कितना है टू थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। ऐड कर दीजिए सिंपली, देखिए eight zero six six twelve, one carry हो जाएगा, फाइव टू सेवन और one eight. Okay student, question number nine देखते हैं। Three hundred fifty apples are produce in one garden. एक गार्डन में कितना आपका एप्पल्स होता है, थ्री हंड्रेड फिफ्टी। ओके, और two thousand three hundred twenty five apples are produce in another garden. Okay, दूसरे गार्डन में two thousand, uh, 2325। तो how many apples are produce all together. अगर क्वेश्चन में ऑल टुगेदर भी है तब पर भी आपको क्या करना है, प्लस ही करना है। ओके, तो यहाँ प्लस कर देंगे और आपका आंसर आ जाएगा। ओके, क्वेश्चन नंबर 10 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 10 क्या है? अब बस <clears throat> अब बस ट्रैवल 2375 किमी इन फर्स्ट मंथ, यानी फर्स्ट मंथ में कितनी चलती है बस 2375, और सेकंड मंथ में कितना चल रही है 2468 किलोमीटर। ओके, और फिर और चलती है कितना 3269, 3269 थर्ड मंथ में। तो how much, यहाँ भी देखिए क्वेश्चन में ऑल टुगेदर दिया है, तो ऑल टुगेदर का मतलब क्या हो जाता है, प्लस हो जाता है, प्लस कर देंगे आपको आंसर मिल जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, और अभी तक अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दे। ओके।